अस्सलाम वालेकुम, Programmer Cheema here. हमने while loop सीखे, हमने फॉर लूप सीखे और उनके साथ हमने ये भी सीखा कि हम उनको कंट्रोल किस तरह करते हैं उन लूप्स को। और आज हम मज़ीद तरीके सीखने लगे हैं लूप्स को कंट्रोल करने के लिए, और वो जो दो तरीके हैं वो हैं Break और कंटिन्यू। तो सबसे पहले हम break keyword को देखेंगे कि हम break keyword को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैंने एक कमेंट लिखा Break, और फिर हम एक फॉर लूप बनाते हैं। For int i is equal to zero, i smaller than five, i plus plus, ठीक है। ये एक सादा सा फॉर लूप है और हम इसमें लिख देते हैं वैल्यू ऑफ आई इज़, ठीक है, और फिर यहाँ आई को प्रिंट करते हैं और फिर हम यहाँ प्रोग्राम को एंड करते हैं। तो यहाँ मैंने किया प्रोग्राम एंड। अब इसको सेव करके इसको रन करके देखते हैं। ये वही चीज़ें हैं जो हमने पहले की थी। तो इस तरह से फॉर लूप काम करता है, जैसे कि हमने पिछली फॉर लूप की वीडियो में भी सीखा था। यहाँ आप देख सकते हैं आई की वैल्यू हर इटरेशन के साथ बढ़ रही है, हर लूप के साथ बढ़ रही है, और जब आई की वैल्यू फाइव के बराबर हो जाती है तो लूप से निकल जाता है प्रोग्राम और फिर प्रोग्राम एंड हो जाता है आखिर में। अभी हम लूप को इस कंडीशन के ज़रिए एक कंट्रोल दे रहे हैं, लेकिन हम यहाँ एक और तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं कि हम यहाँ लिख सकते हैं इफ़ अगर आई जो है इसकी वैल्यू थ्री हो जाए तो हम यहाँ Break कर सकते हैं। और चूँकि ये सिर्फ एक जुमला है, Break एक स्टेटमेंट है, तो हम आ, मतलब बगैर कर्ली ब्रैकेट्स के भी इसको लिख सकते हैं। और फिर हम यहाँ आ, वैसे ही सीखने के लिए, समझने के लिए हम यहाँ ये लूपिंग भी लिख देते हैं ये, और उसके बाद एंडल, ठीक है। अब हम इसको रन करके देखते हैं और गौर करते हैं कि ये Break का कीवर्ड आखिर कर क्या रहा है। तो अब आप ज़रा गौर करें कि I is four print नहीं हुआ, ठीक है। होता यह है कि जब आई की वैल्यू थ्री हो जाती है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं वैल्यू ऑफ आई थ्री, तो उसके बाद ये इस कंडीशन पर जाता है और ऑब्वियसली आई की वैल्यू थ्री है तो फिर थ्री हो जाता है और फिर आ, ये Break हो जाता है। Break से मुराद ये कि ये लूप से बाहर निकल आता है। जो एक जो फॉर लूप है फ़र्ज़ करें या फॉर लूप है तो इधर से बाहर निकल आएगा। वाइल होता तो वाइल से बाहर निकल आता Break के कीवर्ड के ज़रिए। स्विच स्टेटमेंट में भी हमने देखा था कि Break का कीवर्ड इस्तेमाल हो रहा था, वो इसी काम के लिए हो रहा था कि जैसे ही Break आता है तो जो कर्ली ब्रैकेट्स हैं उधर से जो कमांड है, जो कोड है, जो कंपाइलर का है सिस्टम, वो बाहर निकल आता है। आई इस थ्री के बाद लूपिंग नहीं लिखा आया, ये नहीं लिखा आया।
क्योंकि जब Break हो गया तो इधर से निकल गया और फिर प्रोग्राम सीधा सीधा एंड हो गया। तो ये अभी हमने Break को समझा। अब हम कंटिन्यू को इसी तरह समझते हैं कि जो कंटिन्यू है अगर वो होता तो क्या होता, ठीक है। थोड़ा बेहतर तरीके से समझने के लिए आई को टू करते थे, I is equal to equal to, ठीक है। और अब यहाँ हमने कंटिन्यू लिखा है Break की बजाय, तो अब इसको हम रन करके देखते हैं। अब ज़रा गौर करते हैं कि हो क्या रहा है। वैल्यू ऑफ आई ज़ीरो, फिर लूपिंग, ठीक है, वैल्यू ऑफ आई वन, फिर लूपिंग, वैल्यू ऑफ आई टू, और इस दफ़ा लूपिंग नहीं आया साथ, ठीक है। क्यों नहीं आया? क्योंकि आई की वैल्यू टू थी। जब आई की वैल्यू टू हुई तो ऑब्वियसली ये कंडीशन भी ट्रू हो गई और फिर हमने कंटिन्यू कीवर्ड को रीच कर लिया, कंपाइलर ने कंटिन्यू का कीवर्ड मतलब पढ़ लिया। और इस ये जब कंटिन्यू का कीवर्ड आता है तो जो कंटिन्यू के आगे का जो भी कोड होगा वो स्किप हो जाएगा, लेकिन फिर ये दोबारा चलने लग जाएगा। कहने का मतलब यह है कि हम लूप से बाहर नहीं निकले, हमने सिर्फ एक वक्त के लिए जो लूप का बकिया कोड था, जो बाकी का कोड था, मतलब कंटिन्यू के बाद का जो कोड था वो सारा स्किप हो गया, लेकिन सिर्फ एक बारी के लिए, ठीक है। उसके बाद फिर से ये दोबारा उसी तरह चलने लग गया जिस तरह लूप को चलना चाहिए, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं कंटिन्यू आया और ये यहाँ जो भी कोड होगा स्किप हो जाएगा। कंटिन्यू से पहले जो भी कोड होगा वो चलेगा, कंटिन्यू के बाद जो भी कोड होगा वो स्किप हो जाएगा और फिर से दोबारा चलने लग जाएगा। आप ये देख सकते हैं वैल्यू ऑफ आई इज़ टू के बाद लूपिंग नहीं आया और फिर value of I is three looping, value of I is four looping, और फिर उसी तरह प्रोग्राम एंड हो गया जिस तरह होना चाहिए था। लेकिन जो वैल्यू ऑफ आई जब टू हुई तो एक दफ़ा स्किप हो गया। Break स्टेटमेंट सिर्फ लूप और स्विच में इस्तेमाल हो सकती है। बिल्कुल इसी तरह continue स्टेटमेंट सिर्फ लूप में इस्तेमाल हो सकती है। अब हम break keyword को प्रैक्टिकली इस्तेमाल करके देखते हैं कि break keyword किस तरह से फ़ायदा पहुंचा सकता है। अभी आप अपने सामने देख सकते हैं ये वही प्रोग्राम है जो हमने डू वाइल को सीखते वक्त बनाया था, पासवर्ड वाला प्रोग्राम। तो इसमें क्या मसला है? ये तो अच्छा कोड है, मतलब ये चलता है और ये मतलब ठीक है, जो इसमें कोई इतना मसला नहीं है और इस तरह चलता है जिस तरह चलना चाहिए। लेकिन आ, हम इस कोड को बेहतर बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि दो बार एक ही कंडीशन को इस्तेमाल हुआ है और Programming का असूल अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि दोबारा चीज़ों को रिपीट नहीं करना चाहिए, अच्छा नहीं लगता, ठीक है। और और दूसरी बात यह कि ये इतनी एज सच कोई खास समझ भी नहीं आ रही, ठीक है ना, इतना क्लियर नहीं मतलब कोड, तो इसको बेहतर बनाने के लिए हम Break का कीवर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ एक इन्फिनिट लूप कर सकते हैं। जी हाँ, अब हम इन्फिनिट लूप को भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये इन्फिनिट बज़ाहिर लग रहा है, लेकिन ये इन्फिनिट नहीं होगा अगर हम Break का कीवर्ड इस्तेमाल करेंगे तो। तो यहाँ हम बजाय के लिखें input is not equal to password, हम यहाँ लिख सकते हैं input is equal to is equal to password, यानी अगर इनपुट पासवर्ड होगा तो फिर हम Break कर देंगे, ठीक है, हम निकल जाएंगे लूप से, वरना हम बोलेंगे रॉन्ग पासवर्ड, ठीक है। अगर एक बार फिर देखते हैं, अगर इनपुट पासवर्ड है तो लूप से निकल जाए, वरना आ, हम ये कहें कि पासवर्ड गलत है, फिर से कोशिश करें, ट्राई अगेन, ठीक है। तो हाँ, ये काफ़ी क्लियर है, मतलब हमें समझ आ रही कि ये क्या है, इसमें हो क्या रहा है, ठीक है। और ना सिर्फ ये बल्कि हम ये करेक्ट पासवर्ड वाली स्टेटमेंट को भी ऊपर लिख सकते हैं, जो जो मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छी लगेगी अगर हम यहाँ लिख दें तो, ठीक है। तो ये काफ़ी काफ़ी नीट है, ये मेरे ख्याल से अब बेहतर हो गया है। और हम यहाँ एंड पर प्रोग्राम एंड का भी लिख सकते हैं ताकि पता तो चले कि लूप से निकला भी है नहीं, ठीक है, प्रोग्राम एंड। तो अब हम इसको रन करके देखते हैं। तो ये हमारा प्रोग्राम चल गया, हम इसको गलत लिखते हैं, ठीक है, गलत पासवर्ड हम सही लिखते हैं, तो ये correct password and program end, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह चलना चाहिए इसको। तो ये मैंने आपके सामने एक छोटा सा कोड लिखा है और इसमें आप देख सकते हैं कि लूप के अंदर लूप है और दोनों इन्फिनिट लूप हैं और ये दोनों वाइल while loops हैं। जो Break है वो आपको सिर्फ एक ही लूप से निकालेगा, दो लूप से नहीं निकालेगा। दो लूप्स के लिए दो Break से इस्तेमाल करने पड़ेंगे जाहिर है। तो मैं यहाँ Break लिखता हूँ और फिर इसको आपको चला के दिखाता हूँ। तो ये अभी आप देख सकते हैं कि ये एक इन्फिनिट लूप है, आउटसाइड लूप इनसाइड लूप बार बार आई जा रहा है। हो ये रहा है कि ये आउटसाइड लूप एक बार प्रिंट होता है और फिर ये इस इन्फिनिट लूप के अंदर जाता है और इनसाइड लूप प्रिंट होकर उसके बाद Break हो जाता है और फिर आउटसाइड लूप फिर आता है प्रिंट और फिर इनसाइड लूप होकर फिर Break होता है और ये बार बार होता रहता है। तो मतलब ये Break जो है ये एक while loop से आपको निकाल रहा है। अब अगर हम दूसरा while loop लगाएं तो ज़ाहिर है दूसरे से भी हम आ, निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये मेरा कंप्यूटर थोड़ा स्लो हो गया बिकॉज मैंने प्रोग्राम को बंद नहीं किया, ठीक है। अब हम इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं। तो ये अब आप देख सकते हैं कि मैंने आउटसाइड लूप के बाद Break लगाया है। तो हुआ ये कि आउटसाइड लूप करके फिर ये मतलब निकल गया, इस लूप से निकल गया, तो ये वाला कोड चला ही नहीं, ठीक है। अगर मैं Break इस इसके नीचे लगाता, इस लूप के नीचे लगाता, तो एक बार आउटसाइड लूप आता, फिर इनसाइड लूप आता और फिर मतलब बस प्रोग्राम फिर बंद हो जाता। Break के ज़रिए हम एक लूप को मतलब क्रॉस कर जाते हैं, एक लूप से निकल जाते हैं, और continue के ज़रिए हम एक इटरेशन यानी लूप के अंदर जो कोड एक दफ़ा चलता है उसको हम इटरेशन कहते हैं, और continue जो है एक इटरेशन को स्किप कर देता है। कहने का मतलब यह है कि continue के बाद जो कोड होगा वो कोड स्किप हो जाएगा, लेकिन लूप उसी तरह चलने लग जाएगा फिर से जिस तरह उसको चलना चाहिए। तो ये थे Break और continue. अब आपने करना यह है कि फिर से स्विच स्टेटमेंट बनानी है और आपने इस दफ़ा एक इन्फिनिट while loop के अंदर Break का कीवर्ड इस्तेमाल करना है और फिर फॉर लूप के अंदर continue का कीवर्ड इस्तेमाल करके आपने इनकी प्रैक्टिस करनी है Break और continue की। अगर आपको Break और continue की आ, समझ आई है तो फिर इस वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ इस चैनल Programmer Cheema को सब्सक्राइब भी करते जाएं। मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।